नमस्कार, मैं Parveen Ahlawat और आप देख रहे हैं Sabki khabar tv. आप सभी जानते हैं काफ़ी पेचीदा होने के बाद हरियाणा मंत्रिमंडल के विस्तार का मामला है वो आज सुलझ गया है। आज खट्टर सरकार के मंत्रिमंडल का पहला विस्तार हुआ जिसमें छह कैबिनेट मिनिस्टर हैं, उनकी शपथ दिलाई गई और चार राज्य मंत्री हैं स्वतंत्र प्रभार के, उनकी शपथ है दिलाई गई है। लेकिन ऊपर से मामला जितना सरल लग रहा है, अगर आप इसके अंदर जाके अगर देखेंगे तो मामला है पहले से भी ज़्यादा पेचीदा हो गया है। आठ विधायक ऐसे थे जो भाजपा के कोटे में गए हैं। एक विधायक रणजीत सिंह चौटाला हैं, उनको कैबिनेट मिनिस्टर की शपथ दिलाई गई है, जबकि एक मंत्री है वो jjp के खाते में गए हैं, अनूप धानक, उनको राज्य मंत्री बतौर है शपथ दिलाई गई है स्वतंत्र प्रभार की। इस खास मुद्दे पर चर्चा के लिए मेरे साथ Virender Rathi मौजूद हैं। राठी साहब, सबसे पहले तो आपका स्वागत है और मेरा पहला सवाल यही है, आखिरकार तमाम अटकलों पर विराम लगाते हुए खट्टर मंत्रिमंडल का पहला विस्तार हो गया, तो पहली टिप्पणी आपकी क्या होगी? मंत्रिमंडल अच्छा बनाया गया है या पेच है और फंस गया है, पेचीदा हो गया मामला?
सर्वप्रथम तो नए मंत्रिमंडल को और सरकार को बहुत बहुत बधाई।
जी।
जहाँ तक मंत्रिमंडल विस्तार की आज की जो बात है, अगर हम देखें तो ये मजबूरी का मंत्रिमंडल है।
हम्म। जी।
भारतीय जनता पार्टी की मजबूरी तो ये है कि वो निर्दलीय के सहारे भी सरकार बना सकती थी।
हाँ।
जिस दिन काउंटिंग हुई उस दिन जितने भी निर्दलीय थे वो सारे के सारे भारतीय जनता पार्टी के हाईकमान के पास पहुंच गए थे और कहने में उन्होंने सभी ने अनकंडीशनल सपोर्ट दिया, लेकिन ज़्यादातर की मांग जो थी वो राजनीतिक हिसाब से जनता जानती है कि समय अनुसार निर्दलीय विधायक किस प्रकार की डील करते हैं।
हम्म। जी जी। हम्म। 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 हम्म हम्म।
कुछ को मंत्री पद चाहिए था, कुछ को कुछ और चाहिए था।
जी।
जब वो ज़्यादा प्रेशर उनका बढ़ने लगा तो भारतीय जनता पार्टी ने संपर्क साधा jjp के साथ और इसमें अहम भूमिका निभाई आपके हिमाचल प्रदेश के अनुराग ठाकुर ने।
हाँ। हाँ। हम्म हम्म।
इनसे जब बात बनी तो निर्दलीय बैकफुट पर चले गए, jjp के साथ समझौता हुआ।
हम्म। हाँ। हम्म।
तो फिर उन्होंने jjp को भी ये बताने का प्रयास किया कि हम निर्दलियों के सहारे भी सरकार बना सकते हैं।
हम्म। हाँ।
jjp की इसमें एक अपनी मजबूरी थी कि कहीं ऐसा ना हो कि 2009 में हरियाणा प्रदेश का जो इतिहास रहा, जो हजका के साथ हुआ था, कि ऐसा कहीं आपके साथ घटित ना हो जाए, इसलिए उन्होंने सरकार को समर्थन देने की सोची।
हम्म। हम्म। जी। हम्म हम्म। जी।
निर्दलियों की ये मजबूरी थी कि वो ज़्यादातर निर्दलीय, एक गोपाल कांडा नाम उनका हलोपा उन्होंने रख रखा है, पहली बार चुनाव जीत करके गए हैं, तो कोई भी दोबारा मध्यावधि चुनाव में इतना जल्दी नहीं जाना चाहता, वो भी एक स्टेबल गवर्नमेंट चाहते हैं।
हम्म। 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 जी। हम्म। जी।
तो ये मजबूरी बस इसका जो विस्तार हुआ उसमें आज manohar lal khatter जी ने एक बात और दिखाई कि जो प्रेशर क्रिएट किया जा रहा था इंडिपेंडेंस की तरफ से, उनमें चौधरी रणजीत सिंह को आज मंत्री बनाया गया, वो डिजर्व करते थे क्योंकि एक बड़े राजघराने से तो वो थे।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म। हाँ। जी। हम्म।
राजनीतिक रूप से चौधरी देवीलाल बहुत बड़ा नाम इस हिंदुस्तान की राजनीति में रहे हैं, उनके वो बेटे हैं, उन्नीस सौ सतासी में मंत्री रह चुके हैं।
हम्म। हाँ। हम्म।
सिरसा जिला को भी भारतीय जनता पार्टी ने साधना था, तो सीनियरिटी के हिसाब से वो उनको चुना जाना सही कदम है।
हाँ। हम्म।
लेकिन बाकी जो निर्दलीय बचे उन्होंने पांच ने तो लंच और डिनर डिप्लोमेसी का खेल भी दिल्ली के अंदर हरियाणा भवन के अंदर खेला।
हाँ। हम्म।
एक प्रेशर क्रिएट किया गया कि हम पांचों के पांचों इकट्ठे हैं और हमारे में से किसी एक को मंत्री जरूर बनाया जाए, और ये सभी मिलकर के शायद बलराज कुंडू का नाम आगे करके चल रहे थे, लेकिन वो मंत्रिमंडल में जगह नहीं बना पाए।
हम्म। हम्म। जी। हाँ। हाँ।
और तो अगली जो इनकी बात आई jjp से जो विधायक आज अनूप धानक जी मंत्रिमंडल में लिए गए बतौर राज्य मंत्री, तो चर्चाएं यहाँ तक भी हैं कि आज जब दुष्यंत जी ने मीटिंग बुलाई तो उस मीटिंग में जब उन्होंने कहा कि अपनी पार्टी की तरफ से अनूप धानक जी आज शपथ लेंगे, तो दादा गौतम जिसको दुष्यंत जी कहते हैं, कहीं न कहीं उनके चेहरे पे थोड़ी सी मायूसी आज नजर आई।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हाँ। मायूसी आ गई। हाँ। अच्छा, अगर बात की जाए जितने भी छह कैबिनेट मिनिस्टर हैं, सबसे पहले कंवरपाल गुर्जर हैं, मूलचंद शर्मा, रणजीत सिंह चौटाला, जेपी दलाल, बनवारी लाल हैं। इन छह चेहरों में से क्या आप मानते हैं कैबिनेट मिनिस्टर हैं, एक्सपीरियंस्ड हैं, काम करने का अनुभव है? छह कैबिनेट मिनिस्टर की जिन्हें शपथ दिलाई गई है, इनको कैसे आप देखते हैं?
देखो, कंवरपाल गुर्जर जी स्पीकर रहे हैं प्रदेश की विधानसभा के, काफ़ी सख्त मिजाज के हैं, वो बखूबी अपने काम को अंजाम देंगे।
हम्म। जी। जी। हम्म। हम्म।
बाकी आने वाला समय बताएगा कि फैसले वो किस प्रकार के ले पाते हैं।
हाँ।
मूलचंद शर्मा जी जो हैं, ये भी बतौर कैबिनेट मंत्री कहीं न कहीं मुख्यमंत्री महोदय ने ये जांचा होगा, परखा होगा।
हम्म। हाँ।
अभी विभाग तो इनके आवंटित किए नहीं गए हैं कि किस मंत्री को कौन सा डिपार्टमेंट देंगे, सही आकलन तो उसके बाद आएगा पाँच छः महीने के बाद।
हाँ, हाँ। हम्म। हाँ।
लेकिन और रणजीत सिंह चौटाला जी की जहाँ तक बात है, ये पीछे पूर्व में मंत्री रहे हैं, उन्नीस सौ सतासी में चौधरी देवीलाल गवर्नमेंट में शायद कृषि मंत्री ये रहे हैं।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
और उसके बाद जो आपके जेपी दलाल आए हैं लोहारू से, ये चौधरी बंसीलाल के बहुत ज़्यादा करीबी हुआ करते थे, किरण मैडम किरण चौधरी के भी करीबी थे, चौधरी सुरेंद्र सिंह के भी ये करीबी रहे हैं।
हाँ, लोहारू से विधायक। जी, जी। हम्म।
काफ़ी लंबे संघर्ष के बाद ये विधायक बन पाए हैं।
हाँ।
लेकिन इनके जो सख्ती का रवैया है वो पीछे एक इन्होंने जनसभा में अपनी वर्कर मीटिंग के अंदर अधिकारियों के बारे में बोला था कि या तो कर्मचारी जो है बदल जाओ वरना बदले जाओगे।
हम्म, हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
तो इस प्रकार की भाषा का इन्होंने प्रयोग किया है।
हम्म।
अब देखते हैं इनको कौन सा विभाग मिलता है और उस विभाग के अंदर क्या भ्रष्टाचार को ख़त्म कर पाते हैं, क्या अटकी आई और अटकी हुई फाइलों को गति दे पाते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अगर ऐसा कर पाए तो अच्छे मंत्री साबित होंगे।
हम्म। हम्म।
बनवारी लाल जी को भी पहले मंत्री का उनको एक्सपीरियंस है, और वो भी शायद अच्छा काम कर पाएँ।
जी जी। अगर इसके अलावा अगर बात की जाए, चार विधायक है जिन्हें स्वतंत्र प्रभार का राज्य मंत्री उनकी शपथ ली है, उसमें सबसे पहले कमलेश ढांडा हैं जो कलायत है कैथल, वहां से जो जीत के आई हैं। jjp से अनूप धानक हैं जो उकलाना सीट से विधायक हैं, जीत के आए हैं। संदीप सिंह हॉकी खिलाड़ी, ये एक बड़ा नाम बताया जा रहा है चौंकाने वाला, जिनको शामिल किया गया है। और इसके अलावा अगर बात की जाए तो ओम प्रकाश यादव हैं जो कि नारनौल से दूसरी बार विधायक बने हैं। ये चार राज्य मंत्री शपथ ली है, तो इनको किस तरीके से देखते हैं, एक्सपीरियंस्ड है इन लोगों के पास?
इनका जहाँ तक कमलेश ढांडा का की बात है, कमलेश ढांडा के जो पति थे शायद नरसिंह ढांडा की धर्मपत्नी ये हैं, जो शायद पाई से उन्नीस सौ सतासी के अंदर विधायक बने थे और मंत्री भी बने थे।
हम्म। हाँ हाँ। जी जी। मतलब राजनीतिक पृष्ठभूमि अच्छी खासी है इनके।
राजनीतिक पृष्ठभूमि है, काफ़ी लंबे समय से अस्सी के दशक से इनके परिवार में राजनीति है, तो अभ्यास इनका भी राजनीति का ठीक ठाक है।
हम्म। हाँ हाँ। हम्म।
ओम प्रकाश यादव जी जैसा आप बता रहे हो कि दो बार वो विधायक चुन करके आए हैं, पहले वहाँ से पहले वहाँ से शायद राव नरेंद्र सिंह जी थे कांग्रेस गवर्नमेंट में, तो ये भी कुछ अच्छा करने की सोचेंगे।
हम्म। जी जी, नारनौल से दूसरी बार आए हैं। हाँ। हम्म। हम्म।
जहाँ तक अनूप धानक की बात है, अनूप धानक को jjp ने, दुष्यंत जी ने इसलिए ज़्यादा महत्व दिया कि एक तो पहले ये इनकी पार्टी में होते थे और दूसरा इनकी लॉयल्टी पार्टी के प्रति है, भक्ति है।
जी। जी। हाँ हाँ। हम्म।
उनके पास दूसरा ऐसी चेहरा अगर कोई था तो वो डॉक्टर ईश्वर सिंह थे, लेकिन वो कांग्रेस पृष्ठभूमि के थे।
हम्म। हाँ।
इस चुनाव के दौरान अंतिम समय में उन्होंने कांग्रेस छोड़ करके jjp को ज्वाइन किया था।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने जब इनके एक ऐसे मंत्री को अगर इन्होंने सीट दिलानी थी तो ये अनूप धानक को इन्होंने प्राथमिकता दी।
हम्म हम्म। हम्म।
पार्टी के लॉयल हैं, इनके परिवार के लॉयल हैं।
हम्म। जी।
कामकाज का तो आगे आकलन होगा, जैसा ये करेंगे या नहीं कर पाएंगे वो तो बाद की बातें हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा राठी साहब, क्या आपको ये नहीं लगता कि जो मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ है, कहीं ना कहीं अहिरवाल का जो एरिया है उसको वेटेज यहाँ पे कम से कम दिखाई नहीं दे रहा है? ओम प्रकाश यादव हैं, सिर्फ अगर अहिरवाल की अगर बात करें तो ओम प्रकाश यादव है, उनको कैबिनेट में शामिल किया गया, तो आप क्या ये मान के चलें कि यादव वोट बैंक है वो नाराज हो सकता है, छिटकेगा मतलब?
हो सकता है राव जो अपने हैं इंद्रजीत इनके साथ इसमें पटरी तालमेल की ना बैठी हो मंत्रिमंडल विस्तार में।
राव इंद्रजीत, हाँ। हम्म।
एक दो सीट जो इन्होंने खाली रखी है, एक तो jjp के कोटे की सीट खाली रह गई, एक bjp कोटे की रह गई, क्यों चौदह मंत्री बन सकते हैं तो ये विद चीफ मिनिस्टर जो है शायद बारह बन गए हैं, दस आज हो गए, दो डिप्टी सीएम और सीएम पहले से थे।
जी जी। दो दो मंत्रालय जो रह जाते हैं। हाँ। बारह हो गए क्योंकि हाँ, एक dushyant chautala, एक manohar lal khatter खुद हो गए हैं।
तो उसमें हो सकता है कि एक जो हिस्सा बचा है bjp के कोटे का, हो सकता है वो इस तरफ आ जाए।
हाँ। हाँ।
और दूसरी अगर आप ये देखोगे कि हरिवाड़ में से वो नहीं मिल पाया, दूसरी आप देखोगे जो मध्य हरियाणा हमारा पड़ता है, जिसमें आप पानीपत लगाओ, सोनीपत लगाओ, रोहतक लगाओ, झज्जर लगाओ।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
रोहतक झज्जर में तो हम मानते हैं कि इनको कोई सीट मिली भी नहीं थी भारतीय जनता पार्टी को।
हाँ हाँ। हाँ।
रोहतक झज्जर में से केवल एक महम की सीट गई, वो भी निर्दलीय के खाते में बलराज कुंडू के पास गई।
हम्म हम्म। जी जी।
सोनीपत में आप देखोगे तो दो सीट उनके पास गई हैं, एक उनके पास राई की सीट गई है और एक उनके पास गन्नौर की सीट गई है।
हाँ। हाँ। जी जी।
तो देखा जाए तो सोनीपत पूरी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी और रोहतक पूरी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी, इनके अंदर मंत्रिमंडल में किसी को आज मनोहर जी ने जगह नहीं दी है।
हम्म। हम्म हम्म। जी।
तो उम्मीद लोगों की थी कि भाई इन इस इलाके से भी कोई न कोई, चाहे वो क्यों ना आज़ाद प्रत्याशी हो, बतौर आज़ाद प्रत्याशी चुनाव जीत के आया हो, कि वो मंत्रिमंडल में जगह बना पाएंगे, <coughs> लेकिन ऐसा हो नहीं पाया।
हम्म। हम्म। जी। जी। जी राठी साहब, जैसा कि आपने बताया कि दो मंत्रालय हैं, दो मंत्री हैं, वो शपथ ले सकते हैं, चौदह मंत्री हैं वो बन सकते हैं। तो अब jjp में क्या आपको नहीं लगता कि रार इससे ज़्यादा और बढ़ गई, क्योंकि देवेंद्र बबली वो भी डिजर्व कर रहे कर रहे थे, कहीं ना कहीं ईश्वर सिंह है उनका भी नाम आगे चल रहा था, और सबसे इंपॉर्टेंट dushyant chautala के दादा गौतम जो हैं वो उनका भी नाम आगे चल रहा था। तो तीन बड़े चेहरे हैं और मंत्रालय jjp को एक और दिया जा सकता है। तो आपको नहीं लगता कि jjp में तकरार है, रार है, मंत्र मंत्रिमंडल का जो विस्तार हुआ उसके बाद और ज्यादा बढ़ गई है?
इसका खुलासा तो कुछ समय के बाद होगा, जब सार्वजनिक रूप से नेता बयानबाजी देना शुरू करेंगे।
हाँ। हम्म।
लेकिन इस मंत्रिमंडल के विस्तार पर जहां हम jjp का दृष्टिकोण देखते हैं, अगर मूल रूप से हम देखें तो jjp के खुद के अपने तीन विधायक मैं उनके मान करके चलता हूं।
हम्म। हम्म। जी।
एक खुद दुष्यंत जी, एक उनकी मां नैना चौटाला जी, एक अनूप धानक जी।
हम्म। जी। हम्म।
बाकी जितने कैंडिडेट उनके पास आज एमएलए बन करके आए हैं, वो सारे के सारे कैंडिडेट jjp की पृष्ठभूमि से या इनेलो की पृष्ठभूमि से नहीं थे।
हम्म। हम्म। जी।
कोई bjp की पृष्ठभूमि से था, कोई कांग्रेस की पृष्ठभूमि से था।
हम्म। हम्म।
उनको वहाँ पे टिकट नहीं मिल पाया और टिकट ना मिलने पर आखिरी समय में उन्होंने jjp के निशान पे चुनाव लड़ा।
हम्म। जी। हम्म।
अब आप देवेंद्र बबली को देखोगे, बहुत ज़्यादा मार्जिन से उन्होंने bjp के प्रदेश अध्यक्ष सुभाष बराला को हराया है और उनकी भी एक उम्मीद थी कि भी मैं भी मंत्रिमंडल के अंदर जगह बना पाऊँ।
हम्म। हाँ। जी।
दूसरी तरफ Ramkumar Gautam ji according to age अपने आप को काफ़ी सीनियर लीडर वो हैं,
हम्म। और कैप्टन अभिमन्यु को हराया उन्होंने।
कैप्टन अभिमन्यु को हरा करके आए हैं।
हम्म।
और डॉक्टर ईश्वर सिंह और ईश्वर सिंह जो हैं, जो jjp से विधायक बनकर आए हैं, शायद गोला से बन करके आए हैं, उनकी ये उम्मीद थी कि राजनीतिक रूप से मैं इन सबसे सीनियर हूँ।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
शायद वो उन्नीस सौ सतहत्तर में शायद पहली बार चुनाव जीत करके आए थे, तो वो सीनियरिटी के हिसाब से मंत्रिमंडल में जगह पा रहे पाना चाह रहे थे।
जी जी। हम्म।
तो कहीं न कहीं आज केवल अनूप धानक को बनाना और देवेंद्र बबली भी चाह रहे हैं कि मेरा नाम क्यों नहीं आया, रामकुमार गौतम जी भी चाह रहे हैं कि मेरा नाम क्यों नहीं आया, और उसके बाद ईश्वर सिंह जी भी चाह रहे हैं कि मेरा नाम क्यों नहीं आया।
हम्म। हाँ। जी। हम्म।
कहीं न कहीं मन में कटुता ये बात उनके जरूर पैदा करेगी।
जी, और अगर एक bjp के पास अभी भी रह जाता है निर्दलीय, क्या आपको नहीं लगता कि निर्दलीय भी कहीं ना कहीं इस मंत्रिमंडल के विस्तार से नाराज हो सकते हैं? क्योंकि सोमवीर सांगवान जिनकी पृष्ठभूमि bjp की ही है, बेशक से टिकट ना मिला हो, बाद में निर्दलीय उतरे। इसी तरह बलराज कुंडू हैं, वो भी bjp से ही पहले टिकट मांग रहे थे, नहीं मिला, निर्दलीय उतरे, जीते। तो क्या आपको नहीं लगता कि निर्दलीय भी कहीं ना कहीं मंत्रिमंडल जो, का जो विस्तार हुआ है उनमें भी बेचैनी और हलचल निर्दलीय में भी हो सकती है।
आज भारतीय जनता पार्टी ने भी इस मंत्रिमंडल से एक तीर से कई निशाने साधे हैं।
जी।
एक तो उन्होंने ये दिखाया है निर्दलीय को कि हमारी सरकार अब स्टेबल गवर्नमेंट है, जो निश्चित रूप से पाँच साल का कार्यकाल पूरा करेगी और jjp के समर्थन से है।
हाँ। जी। हम्म।
निर्दलियों में उन्होंने जहाँ एक सीनियर लीडर को लेना था, वो चौधरी रणजीत सिंह को उन्होंने ले लिया।
हाँ।
तो आज निर्दलियों को कहीं न कहीं ये झटका उन्होंने ज़रूर दिया है कि आपके बगैर भी हमारी सरकार चलेगी, लेकिन समय राजनीति में बदलते देर नहीं लगती।
हम्म। हम्म। हम्म।
भविष्य में अगर कोई कटुता jjp और bjp के अंदर आती है तो फिर निर्दलियों की तरफ भाजपा दौड़ेगी, तो इन्हीं निर्दलियों को फिर मंत्री पद का लालच दे दिया जाएगा, मंत्री बना दिया जाएगा, ये तब खुश हो जाएंगे।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ, हाँ।
तो bjp के एक प्रकार से दोनों हाथों में आज लड्डू हैं, एक तरफ jjp के समर्थन के साथ हैं और दूसरी तरफ निर्दलियों के समर्थन के साथ।
हम्म। हम्म। जी। हाँ, तो राठी साहब, मामला ऊपर से जितना सरल दिख रहा है शायद अंदर से वो पेचीदा हो चला है। तो क्या आपको लगता है कि अब मंत्रिमंडल का जो विस्तार हुआ है, सरकार सूटेबल है? क्या लग रही है? ऊपर से जितनी लग रही है शायद उतनी लग नहीं रही है शायद नीचे से।
देखो, आज की तारीख में तो है, लेकिन हिंदुस्तान की राजनीति बड़ी उठापटक वाली रही है।
हाँ। हाँ।
हमने वो दौर भी देखा है उन्नीस सौ सतासी में, जब चौधरी देवीलाल के नब्बे में से पिचासी विधायक जीत करके आए थे, वो सरकार भी अल्पमत में आकर के टूट गई थी, या राष्ट्रपति शासन लागू हो गया था।
हम्म। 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 हम्म, हम्म।
और ये तो चालीस विधायकों के साथ सरकार है, jjp अलग से दे रही है, निर्दलीय अलग से दे रही हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
उन्नीस सौ छियानवे का किस्सा भी मेरे को याद आता है।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी ने और चौधरी बंसीलाल जी ने मिलकर के चुनाव लड़ा था।
जी।
तैंतीस सीटों पर हरियाणा विकास पार्टी चौधरी बंसीलाल की पार्टी जीत करके आई थी।
हम्म, हम्म।
ग्यारह सीटों के ऊपर भारतीय जनता पार्टी जीत करके आई थी।
हम्म।
तो तैंतीस ग्यारह चौवालीस मिलकर के भी बहुमत नहीं ले पाए थे।
हम्म।
शराबबंदी जैसा उसमें एक अहम नारा भी था।
हम्म।
दस निर्दलीय विधायक चुनाव जीत करके आए थे।
जी।
चौधरी बंसीलाल की सरकार धड़ल्ले से चल रही थी।
हम्म, हम्म।
किसी मुद्दे के ऊपर भारतीय जनता पार्टी ने उनको धमकी दी, हम समर्थन वापस ले लेंगे।
हम्म, हम्म।
उन्होंने समर्थन वापस ले लिया।
हम्म।
चौधरी बंसीलाल ने कांग्रेस के नेता सोनिया गांधी जी से मिलकर के उनसे समर्थन मांगा कि वो पुराने लंबे समय तक कांग्रेस के अंदर रहे।
हम्म। हम्म, हम्म।
कांग्रेस ने उनको सपोर्ट किया, उनकी सरकार बच गई।
हम्म। हम्म।
कुछ समय के बाद कांग्रेस ने उनसे समर्थन वापस ले लिया।
हाँ।
उसके बाद चौधरी बंसीलाल के जो एमएलए थे, जो तैंतीस जीत करके आए थे, एक बाई इलेक्शन फतेहाबाद में हार गए थे, वहाँ से चौधरी संपत सिंह जीत गए थे, तो बत्तीस रह गए थे।
हम्म। जी। हम्म।
बत्तीस में से चौधरी बंसीलाल के पास सात या आठ एमएलए ही बचे थे।
हम्म।
बाकी के सारे के सारे जब ओम प्रकाश चौटाला जी प्रदेश के मुख्यमंत्री बने तो उनको समर्थन देने चले गए, पार्टी के अंदर डिफेक्शन होकर के तो उन्होंने इनेलो को सपोर्ट किया था।
हम्म। हम्म।
तो हरियाणा की राजनीति जो आया राम और गया राम का जो नाम चला हुआ है, वो हो सकता है कि भविष्य में फिर से एक बार चरितार्थ हो।
हम्म। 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 अच्छा राठी साहब, इस खास चर्चा में अभी तक अनिल विज है, हमने उनको शामिल नहीं किया है। अनिल विज है, बतौर कैबिनेट मंत्री है, उन्होंने भी आज शपथ ली है और पहले कैबिनेट में भी अनिल विज स्वास्थ्य मंत्री थे, अब की बार भी हैं। और आप सभी जानते ही हैं कि बयानों को लेकर खासे चर्चा में अनिल विज रहते हैं, तो अनिल विज दोबारा से कैबिनेट मंत्री हैं, बने हैं, क्या इस पे क्या कहेंगे मतलब आप?
देखो, राजनीति में एक कड़ी बात होती है,
हम्म।
जब पार्टी मजबूत स्थिति में हो, जिसका अध्यक्ष और मुखिया काफ़ी मजबूत हों, जैसे अमित शाह जी आज हैं और नरेंद्र मोदी जी जिस पोजीशन में हैं, तो भारतीय जनता पार्टी के अंदर उनके इशारे के बगैर पत्ता नहीं हिलता है।
हम्म। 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 हम्म।
अगर वो जो फैसला कर देंगे, शायद किसी प्रदेश के मंत्री की तो बात छोड़ो, मुख्यमंत्री तक भी उस फैसले को पलटने का मादा नहीं रखते।
हम्म। हम्म।
तो राजनीतिक रूप से कई बार जो दबंग आदमी होते हैं उनकी स्थिति भी इस प्रकार की हो जाती है कि ना हिलने की, ना डुलने की, ना इजाज़त है फरियाद की, बस घुट घुट के मर जाओ, यही मर्जी मेरे सैयाद की।
हाँ। हम्म। हम्म। जी।
उस स्थिति के अंदर अपन अनिल विज को हम देख रहे हैं, जो jjp के ऊपर व्यंग बाण करते थे, बार बार दुष्यंत जी को चैलेंज करते थे।
हाँ। हाँ, हाँ।
कि
हाँ, खास तौर से इनके परिवार को टारगेट करते थे।
क्या आपके पास सत्ता की चाबी आप लोग बता रहे हो, सत्ता की चाबी आपके पास है तो आप खोल लो ताले जेल करके जाके अपने दादा और पिताजी को ले आओ।
हम्म, हम्म। हाँ, हाँ।
और दुष्यंत जी ने उप मुख्यमंत्री बन करके यह एहसास भी उनको कराया कि मेरे पिताजी भी आए हुए हैं और कुछ दिन बाद दादाजी भी बाहर पैरोल पर आएंगे।
हम्म। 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 हाँ।
तो आज अनिल विज ना तो कुछ बोल पा रहे हैं, ना प्रशंसा कर पा रहे हैं, ना विरोध कर पा रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म। हाँ।
वो भी मजबूरी बस आज पुरानी मीडिया के आप जैसे लोग जब उनको पुराने बयान उनके याद दिलाते हैं तो चुप्पी साध जाते हैं।
हम्म। हाँ। जी। अच्छा, सन तैंतीस वर्षीय हॉकी खेल हॉकी स्टार रहे हैं संदीप सिंह, पिहोवा से जीत के आए हैं, उनको मंत्रिमंडल में शामिल करना शायद ये अच्छी पहल भाजपा की हो सकती है, क्योंकि एक अच्छा खासा खेल से नाम भी रहा है और हरियाणा प्रदेश की पृष्ठभूमि है, खेल की है, तो इनको शामिल करना किस तरीके से देखा जाए, पॉजिटिव है शायद इनको शामिल करना तो।
देखो, खिलाड़ी जो होता है वो पूरे देश का होता है और आखिर तक खिलाड़ी के ऊपर हिंदुस्तान की जनता की ये सोच रही है और रहनी भी चाहिए कि भले ही एक पार्टी विशेष से चुनाव जीत करके आए हैं, लेकिन आज वो मंत्री बन रहे हैं तो पूरे प्रदेश के बन रहे हैं।
हम्म। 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 जी। हम्म।
तो किसी पार्टी का खिलाड़ी को देश की जनता नहीं मानती है, मजबूरी बस उनको चुनाव लड़ना पड़ जाता है और राजनीतिक लोग खिलाड़ियों को एक मोहरा बना करके अपनी पार्टी में लेकर के चुनाव लड़वाते हैं, फिल्म स्टारों को और इनको, वो उम्मीद करते हैं कि जैसा उन्होंने खेल के अंदर अपना उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है उसी प्रकार का प्रदर्शन वो हरियाणा की राजनीति में बतौर मंत्री के रूप में भी कर पाएंगे।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी, जी। हम्म। हम्म। जी, हालांकि अभी पुष्टि होनी तो बाकी है राठी साहब, लेकिन आप देख ही पा रहे होंगे कि चुनिंदा जो विभाग है jjp को कौन से दिए जा सकते हैं, bjp अपने पास कौन सी रखेगी। बुधवार को ये सूत्र बता रहे हैं कि बंटवारा हो चुका है। jjp के पास आबकारी, कराधान, उद्योग, श्रम, रोजगार, नागरिक एवं उड्डयन, लोक निर्माण विभाग, पंचायत विभाग है, ये jjp के पास है, जबकि गृह, वित्त, कृषि टाउन एंड कंट्री प्लानिंग जैसे bjp के पास है। तो jjp पर आप कहीं ना कहीं इस लिस्ट से तो लग रहा है मेहरबान है।
ये jjp और bjp के पास नहीं है, ये ग्यारह डिपार्टमेंट कल dushyant chautala जी को दिए हैं, ऑथराइज लेटर दे करके कि आप इन इन मंत्रालयों के मंत्री हैं, जिसमें अच्छे महकमे हैं, और उम्मीद करते हैं कि अब
जी। हाँ। जी जी। हाँ। मलाईदार महकमे कह सकते हैं।
देखो दोनों बातें हैं, जब आप मंत्रिमंडल बनाओगे तो ऐसे महकमे भी होंगे जहाँ से सरकार की इनकम सोर्स होती है, तो उसके हिसाब से अगर वो और प्लस में लेकर के आते हैं, अच्छी इनकम लेकर के आते हैं, प्रदेश के लिए बड़ी अच्छी बात है।
हाँ। जी जी जी। हम्म। जी। हम्म।
एक बात के लिए मैं बधाई मुख्यमंत्री जी को देना चाहूँगा, अब तक जितने मंत्रियों का नाम हमने देखा है, शायद भ्रष्टाचार का आरोप या करप्शन का आरोप इनमें से किसी के ऊपर कोई चार्ज नहीं है।
जी। हम्म हम्म। जी जी।
ये आज एक अच्छी बात है और उम्मीद करते हैं कि इनके चरित्र के ऊपर जितने मंत्री बने हैं कि कोई दाग बेईमानी का, भ्रष्टाचार का भविष्य में ना लगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसी इनकी छवि आज अच्छी है, अपनी छवि के अनुसार ही प्रदेश की जनता के लिए काम करें, ताकि लोगों के अंदर राजनीति के प्रति जो भावना चल रही है, जो विचार चल रहे हैं, कि उनके अंदर और एक बदलाव आए।
हम्म। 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 हम्म हम्म। क्योंकि इसलिए भी जरूरी हो जाता है, अब की बार जो चुनाव हुआ उसमें सबसे ज़्यादा जनता जिनसे नाराज़ थी वो भाजपा के बड़े-बड़े मंत्री ही थे। भाजपा के बड़े-बड़े मंत्री हैं वो हारे हैं, तो कम से कम जो ये नए मंत्री बने हैं तो कम से कम जो इतिहास है शायद वो उसको देखते रहेंगे कि मंत्रियों से जिस तरह जनता नाराज़ थी आगे ना हो, जनता के बीच में जाए, जनता के काम करें। तो बहुत बहुत शुक्रिया राठी साहब आपका। ये थे Virender Rathi.
बहुत बहुत धन्यवाद।
और आज खट्टर सरकार के मंत्रिमंडल का जो पहला विस्तार हुआ है उस पर गहनता से हमने जांच की है, उन मुद्दों को भी उठाया है जो ऊपर से देखने से शायद सरल सीधे साधे लग रहे हैं, लेकिन मामला बेहद पेचीदा है और पेचीदा आगे भी इसलिए होने वाला है क्योंकि जैसा राठी साहब ने बताया कि jjp से तीन जो अन्य उम्मीदवार थे, ईश्वर सिंह, देवेंद्र बबली और कैप्टन अभिमन्यु को हराने वाले दादा गौतम हैं, वो कहीं ना कहीं उम्मीद कर रहे थे कि सरकार के मंत्रिमंडल में उन्हें भी शामिल किया जाएगा। और कहीं ना कहीं जो निर्दलीय विधायक है उसमें सिर्फ रणजीत सिंह चौटाला हैं, आज कैबिनेट मिनिस्टर के तौर पर उनको शपथ दिलाई गई है, तो कहीं ना कहीं निर्दलीय हैं वहां भी पेच पूरी तरह से फंस गया है क्योंकि बलराज कुंडू और सोमवीर सांगवान है, अब मंत्रालय शायद एक ही मिलेगा, तो दोनों भाजपा की पृष्ठभूमि के हैं, कम से कम वहां पर जो बंटवारा होगा वो भी, भी पेचीदा होगा। और जैसा कि राठी साहब ने बताया कि आज jjp के जो दस विधायकों की शपथ से पहले एक बैठक हुई थी, उसमें रामकुमार गौतम है वो खासे नाराज माने जा रहे थे क्योंकि वो चाह रहे थे कि मंत्रिमंडल में उन्हें शपथ दिलाई जाए। और आने वाला हरियाणा की राजनीति में जो समय रहेगा और आशंका ये जताई जा रही है कि काफी उथल-पुथल काफी है उसमें होने वाली है, क्योंकि मंत्रिमंडल का जिस तरह से विस्तार हुआ है उसमें मामला पेचीदा हो गया है। लेकिन हालांकि राठी साहब ने एक बात जरूर बताई है कि जितने भी मंत्री अभी तक जिन्होंने शपथ ली है, कईयों की कईयों की कई अच्छी खासी राजनीतिक पृष्ठभूमि है और सभी ईमानदार छवि के हैं, किसी पर भ्रष्टाचार का दाग यहाँ पर नहीं है। लेकिन ये आने वाला समय ही बताएगा कि भाजपा और jjp के बीच में मंत्रिमंडल का विभागों का जिस तरह का बंटवारा हुआ है वो प्रदेश के लिए खुशहाली ला पाता है या नहीं ला पाता है। और इसके बाद बयानों का भी दौर शुरू होगा। जो नाराज हैं विधायक जिन्हें मंत्रिमंडल नहीं मिला, चाहे वो निर्दलीय हैं चाहे वो jjp के हैं, बयानबाजी भी लगातार है वो शुरू हो जाएगी, बयान है वो भी लगातार हैं आने लग जाएंगे। फिलहाल इस खास चर्चा में इतना ही। शुक्रिया, नमस्कार।